Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे कुछ और क्वेश्चन, और इसमें मैंने लिए हैं फ्रेज रिप्लेसमेंट के कुछ क्वेश्चन और फ्रेजल वर्ब्स के कुछ क्वेश्चन। ये पूरी तरीके से एक नया पैटर्न है जिसमें फ्रेजल वर्ब्स के मीनिंग आपसे पूछे जाते हैं और बैंक po और बैंक clerk एग्जाम प्री और मेंस में ये क्वेश्चंस कॉमनली इस समय पूछे जा रहे हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस को हम देखेंगे और डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन थोड़े से थोड़े से clerk एग्जाम ओरिएंटेड हैं। clerk एग्जाम में आने की इनकी ज़्यादा संभावना है, लेकिन प्री में भी पूछे जा सकते हैं, बैंक po प्री में भी पूछे जा सकते हैं। लेकिन आपको सभी तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है, वेदर इट्स सिंपल और इजी और टफ और कॉम्प्लिकेटेड और ट्रिकी। आपको सभी तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है, क्योंकि यदि आप टफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं और सरल चीज़ें जो हैं वो आपको नहीं पता हैं, जो कॉमन चीज़ें हैं नहीं पता हैं, तो उसमें भी फिर आप स्कोर नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ से इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। इसमें एक पर्टिकुलर फ्रेजल वर्ब दी है यहाँ पर, नॉड ऑफ, और उसको आपको उसके मीनिंग को आपको पता करना है। You were so tired after the game that you nod off on the couch. Couch हम बोलते हैं गद्दे को या सोफा को जिसमें हम सोते हैं या बैठते हैं, काउच, ठीक है। तो इस सेंटेंस का मीनिंग क्या निकल रहा है? You were so tired after the game. Game के बाद आप इत, आप इतने थक चुके थे, आप इतने एग्जॉस्ट हो गए थे, इतने थक चुके थे कि काउच पर आप थकने के बाद जब काउच पर बैठेंगे तो आपका क्या होगा? आप नॉर्मली आपको झपकी आ जाएगी या आप सो जाएंगे। तो नॉड ऑफ यहाँ पर सही है। नॉड ऑफ जो नॉड ऑफ का जो मीनिंग होता है वो होता है सो जाना, ठीक है, फॉल अस्लीप इसका मीनिंग होता है। लेकिन चूंकि ये सेंटेंस पास्ट में है तो इसलिए नॉड ऑफ ना लिखते हुए हम लिखेंगे नॉडेड ऑफ, ठीक है। नॉडेड ऑफ का ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, डी इसका सही आंसर इसका होगा, नॉड ऑफ। नॉड ऑफ का अर्थ, अर्थ होता है फॉल अस्लीप। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, he did not drink enough water so he pass out at the end of the race. चूंकि उसने सफिशिएंट क्वांटिटी में पानी नहीं पिया था, इसलिए यदि आप पानी नहीं पीते हैं सफिशिएंट क्वांटिटी में और रेस आप दौड़ते हैं तो क्या होगा, आपके अंदर पानी की कमी हो जाएगी और आप फेंट हो जाएंगे, ठीक है, बेहोश होकर गिर सकते हैं आप। तो पास आउट का मतलब वही होता है फेंट होना। लेकिन ये चूंकि सेंटेंस पास्ट टेंस में है, पास्ट टेंस इंडिकेट हो रहा है यहां से, ही did not, ठीक है, तो इसलिए इस फ्रेजल वर्ब को हम पास आउट ना लिखते हुए पास्ड आउट लिखेंगे, पास्ड आउट, ठीक है। पास्ड आउट का अर्थ होता है फेंट हो जाना, बेहोश होकर गिर जाना। तो इस तरीके से इसका आंसर होगा सी।
आगे कुछ क्वेश्चन और देखते हैं। She had so many cats that she kept mix up their names. देखिए यदि आ, चार पांच चीज़ें हैं आपके पास और उनके अलग अलग नाम हैं और आप उनके नाम आ, नाम को मिक्स करते रहते हैं तो उसी को हम मिक्सअप बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको इसमें चेंजेस करने पड़ेंगे, चूंकि यहाँ पर कैप्ट लगा हुआ है, कैप्ट या कैप्ट, ठीक है। तो कैप्ट या कैप्टॉन के बाद हम वर्ब के आईएनजी फॉर्म का प्रयोग करते हैं, क्योंकि कैप्टॉन जो है ये एक प्रपोजिशनल फ्रेज है, ठीक है। कीप ऑन का मतलब होता है करते रहना, कैप्ट ऑन मतलब करता रहा, पास्ट में चला गया ये। और कैप्ट ऑन की जगह हम कैप्ट भी बोलते हैं, कीप ऑन की जगह हम कीप भी बोलते हैं। तो इसका मतलब होता है किसी काम को लगातार करते रहना, ठीक है। चूंकि ये प्रपोजिशनल फ्रेज है और प्रपोजिशन के बाद हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म का प्रयोग करते हैं। प्रपोजिशनल फ्रेजेस के बाद चाहे कोई सा भी प्रपोजिशनल फ्रेज हो, इन जैसे लुक फॉरवर्ड टू हो या विद ए व्यू टू हो या इन स्पाइट ऑफ हो या डिस्पाइट ऑफ हो, ठीक है, इन सभी के बाद हम प्रपोजिशनल फ्रेजेस के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म का प्रयोग करते हैं। ये रूल है और यहाँ पर इसी चीज़ को फॉलो करना पड़ेगा। तो कैप्ट के बाद यहाँ पर मिक्सअप तो सही है, लेकिन मिक्सिंग अप यहाँ पर आपका होना चाहिए। आईएनजी फॉर्म का प्रयोग कैप्ट के बाद आपको करना होगा, इसलिए ए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर हम देखते हैं। If you do not want to take part in the game you can look by for now. इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब ये है कि यदि आप इस गेम में टेक पार्ट नहीं करना चाहते, यदि पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, यदि हिस्सा नहीं लेना चाहते, तो आप क्या कर सकते हो? आप दर्शक बन सकते हो। और दर्शक बनने को, दर्शक जो लोग होते हैं उनको हम बोलते हैं लोकर्स ऑन, लोकर्स ऑन। लेकिन लोकर्स ऑन का वर्ब फॉर्म यहां पर आपको चाहिए, तो लुक ऑन आप बोल सकते हैं यहां पर, लुक ऑन के आप उतनी देर तक आप लुक ऑन कर सकते हैं, लुक ऑन। और चूंकि नाव लगा है तो इसके पहले फॉर लगेगा, तो यहां पर आपको बोलना पड़ेगा look on, look on for now, look on for now. हाँ दिया है इसमें, डी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। I feel so let up because the promised me a puppy but all I got was a doll. देखिए सेंटेंस का मतलब क्या है कि उन्होंने मुझे प्रॉमिस किया था, प्रॉमिस किया था कि वो मुझे पप्पी देंगे, एक कुत्ते का बच्चा देंगे, ठीक है, लेकिन मुझे क्या मिला? मुझे एक डॉल मिली, एक गुड़िया मिली खेलने के लिए। तो इसलिए मैं क्या था, निराश था या निराश थी। तो यहाँ पर जो सेंस आपको डालना पड़ेगा वो किसका डालना पड़ेगा? निराश होने का, डिसअपॉइंट होने का सेंस आपको डालना पड़ेगा।
और डिसअपॉइंट होने का सेंस जो निकलता है वो let down से निकलता है, लेट अप से नहीं, let down. I was let down when I could not clear the SBI pre exam, I was let down, मतलब I was disappointed, ठीक है। तो let down यहाँ पर आपका सही आ, सही आंसर होगा। Let up का मतलब होता है किसी चीज, जैसे आप आ, किसी एक्टिविटी को कर रहे हैं, इंटेंसिटी के साथ कर रहे हैं, ठीक है, रिलीजियसली कर रहे हैं किसी एक्टिविटी को, तो उसमें यदि आप ढील देते हैं, if you relax in some way, if you are doing already, if you are already doing something and if you are, if you relax the activity, ठीक है, that process is called let up. Do not let up मतलब आप जो मेहनत कर रहे हैं, किसी काम को कर रहे हैं, उसमें उसमें ढील मत आने दो, उसको हम बोलते हैं let up. लेकिन निराश होने को हम बोलते हैं let down, I was let down, ठीक है, ही let me down, ऐसे भी बोल सकते हो आप, ही let me down मतलब उसने मुझे निराश किया। तो let down हम नाउन के फॉर्म में भी यूज करते हैं, जैसे it was a big let down, ये एक बहुत बड़ी निराशा थी, ये एक बहुत बड़ा डिसअपॉइंटमेंट था। तो let down आप इस तरह से भी यूज कर सकते हैं। और let up का मतलब होता है किसी चीज में ढील देना, किसी चीज को उतनी सिंसियरिटी के साथ नहीं करना जैसे आप पहले कर रहे थे, उसको हम बोलते हैं let up. तो यहां पर आपका सही आंसर होगा let down. I read the paper every day to keep in to with the news. Sentence ये बोलने की कोशिश कर रहा है कि मैं न्यूज़पेपर पढ़ता हूं डेली या पढ़ती हूं डेली ताकि मैं अपने आप को अपडेट रख सकूं। टू कीप अप, यहां पर कीप अप वर्ड आएगा, to keep up with, to to keep up, हाँ विद तो इसमें दिया ही है, टू कीप अप विद होता है एक्चुअली, तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, इवन आफ्टर टॉकिंग, ये टाइप टू के क्वेश्चन है और इसमें थोड़ा सा ग्रामेटिकल सेंस में आपको करेक्शन करना होगा। Even after talking the matter for hours we could not arrive at a decision, मतलब उस मैटर पर हम काफ़ी देर तक बात करने के बावजूद भी we could not arrive at a decision, हम एक सही डिसीजन पर नहीं आ पाए या कंक्लूड नहीं कर पाए। तो जब आप किसी सब्जेक्ट पर चर्चा करते हैं तो एनालिटिकल वे में जब जब आप किसी चीज़ पर चर्चा करते हैं और उसके थ्रू आप इन्फर करना चाहते हैं, किसी चीज़ को कंक्लूड करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम बोलेंगे, उसके लिए आप बोल सकते हैं talking over, talking over the matter. किसी चीज़ पर आप चर्चा कर रहे हैं, किसी सब्जेक्ट पर आप चर्चा कर रहे हैं, उसके ऊपर आप चर्चा कर रहे हैं ताकि आप कंक्लूड कर सकें, आप, आप आ, कुछ निष्कर्ष निकाल सकें। इसलिए टॉकिंग ओवर यहाँ पर सही होगा। टॉकिंग अबाउट का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में जस्ट चर्चा करना, केवल टाइम पास करने के लिए। तो टॉकिंग अबाउट यहाँ पर गलत होगा, talking over will be the right answer here.
Let us see the next question. He advised his son, उसने अपने सन को एडवाइस किया not doing anything which is against his conscience. मतलब उसने अपने सन को एडवाइस किया कि वो कोई भी ऐसी चीज ना करे जो उसकी अंतरात्मा के खिलाफ हो। कॉन्सेंस का मतलब होता है अंतरात्मा, ठीक है। कॉन्सस एक वर्ड होता है कॉन्सस, जिसका मतलब होता है कि आप अवेयर हैं, ठीक है, आप सचेत हैं, आप अवेयर हैं, उसको हम बोलते हैं कॉन्सस। और ये है कॉन्सेंस। कॉन्सेंस मतलब आप, आपका जो आत्मा है, आपका जो अंतरात्मा है, उसको हम बोलते हैं कॉन्सेंस। तो ही एडवाइज्ड हिज सन, देखिए उसने अपने सन को एडवाइस किया, लेकिन एडवाइस एक ऐसी वर्ब है जिसके बाद हम टू प्लस वी वन लगाते हैं। तो यहाँ पर नॉट डूइंग के स्थान पर या आप, आप या तो लगा सकते हैं he advise his son not to do, not to do लगा सकते हैं, लेकिन नॉट टू डू इसमें नहीं है, और नॉट टू डू के स्थान पर आप नेवर टू डू भी लगा सकते हैं, टू प्लस वी वन आप लगा सकते हैं, नॉट टू डू या नेवर टू डू आप लगा सकते हैं। तो ए इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Recently there has been suddenly increase the price of oil. Recently यानी अभी हाल ही में, there has been, there has been मतलब ऐसा हुआ है, ऐसा हो चुका है, ठीक है। Recently there has been increase, शायद ये सेंटेंस ऐसे होगा, increase in the price of oil, मतलब रिसेंटली जो ऑयल की प्राइसेस हैं वो बढ़ गई हैं। Recently there has been, there has been, there has been, यहाँ पर आप लगा सकते हैं increase, there has been sudden, sudden, यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा सडन, यहाँ पर इंक्रीज, और इंक्रीज जो हुआ है वो किस चीज में हुआ है, in the price of oil. There has been, यहाँ पर आप लगा सकते हैं ए, ठीक है, there has been a sudden increase in the price. तो इंक्रीज क्या है, अपने आप में नाउन है। देयर हैज बीन मतलब ऐसा हुआ है रिसेंटली, तो किसी चीज को, किसी चीज का आपको नाम यहाँ पर बताना पड़ेगा। There has been a sudden, a sudden increase in the price of oil. चूंकि सडन इंक्रीज एक नाउन है, इंक्रीज एक नाउन है और उसको क्वालिफाई कर रहा है एडजेक्टिव सडन। इंक्रीज एक नाउन है, इंक्रीज में जब आप ईडी लगाते हैं तो वर्ब की फॉर्म होती है, ठीक है। इंक्रीज का मतलब होता है किसी चीज़ का बढ़ना या बढ़त, तो ये एक नाउन है। नाउन को क्वालिफाई किया यहाँ पर एडजेक्टिव से, और चूंकि ये नाउन है तो इसलिए ए लगाना भी यहाँ पर जरूरी है। तो यहाँ पर आपका सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, a sudden increase in the price of oil. इस तरह से इसको करना होगा। That company is our rival since it provides similar services to ours.
इन्हें देखिए, पहले इस सेंटेंस को समझने की कोशिश करिए। That company is our rival, वो कंपनी जो है हमारी राइवल है, हमारी विरोधी है, हमारी प्रतिद्वंदी है। ऐसा क्यों है? सिंस इट प्रोवाइड्स, क्योंकि ये प्रोवाइड करती है सिमिलर सर्विसेज टू आवर्स, मतलब हमारी सर्विसेज के सिमिलर सर्विसेज ये प्रोवाइड करती है, इसलिए कंपनी कैसी हुई? हमारी प्रतिद्वंदी हुई। तो हमारी प्रतिद्वंदी क्यों हुई? क्योंकि इसमें दो कंपनी की बात हो रही है, एक, एक, एक हमारी कंपनी और एक दूसरी कंपनी, ठीक है। ये दोनों कंपनी एक दूसरे की क्या है? राइवल हैं। तो दो कंपनी की बात हो रही है, यानी यहाँ पर आपको कंपैरेटिव डिग्री चाहिए। क्योंकि दो चीजों को आप कंपेयर कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर आपको कंपैरेटिव डिग्री, एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग करना पड़ेगा। तो दूसरी कंपनी इस कंपनी की राइवल इसलिए है क्योंकि दूसरी कंपनी जो है वो सेम प्रोडक्ट को लोअर प्राइसेस पे बेचती है। लो प्राइस हम क्यों बोलेंगे? हमसे कम बेचती है। हम यदि दस रुपए में बेच रहे हैं उसको तो वो कंपनी आठ रुपए में बेचती है। हम यदि आठ रुपए में बेच रहे हैं तो वो कंपनी छः रुपए में बेचती है। मतलब ये जो प्राइसेस हैं आठ और छः, ये लोअर प्राइसेस हैं दस रुपए और आठ रुपए से। तो इसलिए यहाँ हम बोलेंगे at, at lower rates, at lower rates, ठीक है। इन लो रेट्स नहीं बोलेंगे क्योंकि यहाँ पर कंपैरिजन हो रहा है। लोएस्ट का मतलब हो जाएगा सबसे कम, दस लोग हैं, दस लोग में सबसे कम प्राइस, तो यहाँ पर दस लोग तो है नहीं, यहाँ पर तो केवल दो पार्टीज हैं, इसलिए हम ई आर फॉर्म का प्रयोग यहाँ पर करेंगे, ठीक है। फॉर एज लोअर, ये, ये, ये कंस्ट्रक्शन जो है ये गलत है, तो यहाँ पर हम बोलेंगे एट लोअर रेट्स, यहाँ पर, यहाँ पर हम डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं, Sudha was determined to get a better job in pursuing higher studies. यहाँ पर फिर से प्रेजेंट पार्टिसिपल का एक कॉन्सेप्ट है कि सुधा जो थी वो डिटरमिन्ड थी, उसने दृढ़ निश्चय कर लिया था बेटर जॉब लेने का, क्या करते हुए, हायर स्टडीज को परसू करते हुए। चूंकि यहाँ पर कॉमा दिया है तो कॉमे के साथ हम बाय नहीं लगा सकते, लेकिन कॉमे के बाद यहाँ पर कॉमे के बाद हम प्रेजेंट पार्टिसिपल लगा सकते हैं, बाय नहीं लगा सकते सीधा, ठीक है। कॉमे के बाद सीधा आप प्रेजेंट पार्टिसिपल लगा सकते हैं, तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। Sudha was determined to get a better job pursuing higher studies. Sudha determined थी बेटर जॉब को लेने के लिए हायर स्टडी को परसू करते हुए। तो इस तरीके से ये सेंटेंस आपका सही है, सी इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, the surface of the road has got severe damage due, due to, uh, during the heavy rains last week.
अब देखिए यहाँ पर रोड की जो सरफेस है वो डैमेज हो गई है जब हैवी रेन हो रही थी कल, उसके दौरान, हैवी रेन के दौरान। और यहाँ पर लास्ट वीक, ये एक इंडिकेशन दे रहा है कि ये सेंटेंस जो है ये आपका किसमें है, पास्ट में है। लास्ट वीक से हमें पता पड़ रहा है कि ये जो सेंटेंस है ये किसमें है, ये पास्ट टेंस में है। तो पास्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आएगी और पास्ट वाली हेल्पिंग वर्ब है इसमें ये डी वाली। The surface of the road was severely damaged, it was damaged, ठीक है। जो हैवी रेन हुई उसके बाद सीवियरली डैमेज हो गई, काफ़ी बुरी तरीके से, सीवियरली मतलब काफ़ी बुरी तरीके से वो डैमेज हो गई। लास्ट वीक से हमें पता पड़ा कि पास्ट टेंस है और पास्ट इक्विवेलेंट इसमें एक भी नहीं है, केवल केवल डी इसमें पास्ट इक्विवेलेंट है, तो डी इसमें आपका सही आंसर होगा। India has many laws for regulating to use of lands in urban areas. India has many laws. India के पास काफ़ी लॉज हैं। India has many laws for regulating the use. India के पास ऐसे काफ़ी सारे uh, काफ़ी सारे लॉज हैं जो रेगुलेट करते हैं किस चीज़ को, regulate the use of land, regulate the use of land in urban areas, regulate regulate the use of land in urban areas. तो यहाँ पर हम बोलेंगे regulate, India has many laws to regulate the use of land in urban areas. तो बी यहाँ पर सही आंसर होगा। India has many laws to regulate the use of land in urban areas. यहाँ पर आपका बी आपका सही आंसर होगा। He did not take up the project because he was fearful to fail. उसने उस प्रोजेक्ट को अपने हाथ में इसलिए नहीं लिया क्योंकि वो फेल होने से डर रहा था। He was fearful to fail. लेकिन फियरफुल हम बोलते हैं फिजिकल सिचुएशंस के लिए, ठीक है। सपोज आप जंगल में खड़े हैं और आपके सामने शेर आ गया, तो वहां पर आप थोड़ा सा फियरफुल, वहां पर आप वर्ड यूज कर सकते हैं। आ, जब आप किसी चीज को प्रेडिक्ट करते हैं कि ऐसा हो सकता है, ठीक है, सिचुएशन बिगड़ सकती है, तो वहां पर आप अफ्रेड वर्ड का वर्ड को यूज करते हैं। He did not take up the project because he was he was afraid of falling. Fearful to fail कहना गलत है, fearful to fail नहीं होगा, ये गलत कंस्ट्रक्शन है। और अफ्रेड ऑफ फेलिंग आप बोल सकते हैं, अफ्रेड के बाद ऑफ लगा है, ऑफ होता है एक प्रपोजिशन, प्रपोजिशन के बाद आईएनजी फॉर्म भी लगी है यहाँ पर, तो बी इसमें आपका सही आंसर होगा। Stocks worthy of rupees one lakh were destroyed in the five fire which occurred last night. जो स्टॉक्स थे, जो कंपनी के शेयर्स थे, जिनकी कीमत कितनी थी, एक लाख रुपए, वो डिस्ट्रॉय हो गए फायर में। और फायर कब हुई है? फायर हुई है लास्ट नाइट को।
ठीक है, स्टॉक्स, स्टॉक्स की कीमत कितनी है? रुपीज वन लाख। इनको क्या हुआ? दे वर डिस्ट्रॉयड, कल डिस्ट्रॉयड हो गए। किस चीज में? इन द फायर। फायर कहां पर लगी? Which occurred last night, last night हुई। तो वर्दी का क्या मतलब है? वर्दी का मतलब होता है किसी चीज के लायक। He is worthy of praise, मतलब वह प्रशंसा के लायक है, उसकी प्रशंसा हमें करनी चाहिए। ठीक है, Sachin is worthy of praise, इस तरीके से। तो वर्दी का मतलब होता है लायक, लेकिन यहां पर हम कीमत बता रहे हैं और कीमत को हम बोलते हैं वर्थ। तो यहां पर हम बोलेंगे stocks, stocks worth rupees one lakh, stocks worth rupees one lakh, stocks जिनकी कीमत थी एक लाख रुपए, स्टॉक्स जिनकी वर्थ थी, जिनकी कीमत थी एक लाख रुपए। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा ए। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। The manager produced evidence to bear out his case against Shyam. Manager ने एविडेंस प्रोड्यूस किया, मैनेजर प्रोड्यूस्ड, ठीक है, मैनेजर ने प्रोड्यूस किया, किस चीज को प्रोड्यूस किया? एविडेंस को प्रोड्यूस किया, किस चीज के लिए? To bear out his case against Shyam. Shyam के अगेंस्ट जो केस था उस चीज को बेयर आउट करने के लिए। बेयर आउट यहाँ पर एक्चुअली कैसा वर्ड होना चाहिए? यहाँ पर एक ऐसा वर्ड होना चाहिए जो सपोर्ट के इक्विवेलेंट हो। तो सपोर्ट का इक्विवेलेंट जो वर्ड है वो है बेयर आउट। इसका मतलब यहाँ पर आपका आंसर होगा no correction required. Bear out का अर्थ होता है सपोर्ट करना। ठीक है, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन है, मैंने इसमें सोलह क्वेश्चन लिए हैं और इस तरह के क्वेश्चन निश्चित रूप से बैंक po प्री में और ibps clerk प्री में इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास के बारे में अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो क्लास है वो आपको जल्दी ही प्रोवाइड की जाएगी। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.